हेलो, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। मैं Anita Singh YouTube channel Anita Ki Zindagi में आप सभी को मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो जिसने भी अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मैं बता दूँ अपने वीडियो में कल मैं वैक्सीन ले ली हूँ दूसरा डोज, जो कि अच्छा फील कर रही हूँ। दूसरा डोज लेने के बाद ये बहुत खुशी की बात है। पहला जो डोज ली थी तो उस समय मैं बीमार पड़ गई थी, दो दिन तक मेरा तबीयत सही नहीं था, लेकिन तीसरा दिन मैं ठीक हुई खुद से। और मैं गई थी ऐसे हॉस्पिटल में दिखाकर मैं दवा ली थी पिछले समय जब हमको फीवर हुआ था इंजेक्शन लेने के बाद। तो ऐसे मैं दुकान से दवा नहीं ली थी। दुकान से दवा नहीं खाना चाहिए इंजेक्शन लेने के बाद, चाहे ऐसे भी दुकान से दवा हम लोग खरीद कर खा लेते हैं, लेकिन वो नहीं सही रहता है। तो मैं अच्छा फील कर रही हूँ। इंजेक्शन लेने के बाद हमको कुछ दिक्कत सी नहीं हुई, नहीं बुखार हुआ, नहीं बॉडी पेन हुआ। तो मैं लौकी की सांभर बनाने वाली हूँ। तो देखिए मैं लौकी की सांभर कैसे बनाती हूँ। तो ये मेरा सरसों का तेल है, उस जब मेरा सरसों का तेल हीट हो गया तो उसमें दालचीनी डाल दी और जीरा ये और इलायची है उसको चुटकर डाल दी हूँ। ये सौंफ हो गया और सबको मैं तड़का लगा दी है चटकने के लिए। तो यहाँ चटक गया तो मैं इसमें रेड चिली सूखा हुआ लाल मिर्च चार पाँच मैं इसमें डाल दूँगी। और ये हो गया खड़ा मसाला, गरम मसाला, यानी गरम मसाला खड़ा डाल देने से उसका जो स्वाद है अलग हो जाता है। तो सबको डाल दिया और अच्छे से इसको रोस्ट होने दे रही हूँ। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा तो ये लहसुन का पेस्ट है उसको मैं डाल दी और अदरक का पेस्ट उसको मैं डाल दी। बस इसको हल्की सी मैं इसको फ्राई होने दूँगी, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी, क्योंकि ज़्यादा फ्राई हो जाने से क्या होता है इसका जो स्वाद है वो दूसरा हो जाता है। इसको मैं हल्के ही फ्राई होने दूँगी। जब ये हल्का फ्राई हो गया तो बस थोड़ी सी इसमें हींग डाल दी और हींग डालने के बाद प्याज डाल दी और प्याज डालकर इसको मैं फ्राई होने दूँगी साथ में सबको। बस फ्राई करते वक्त थोड़ा सा इसमें चने की जो दाल है उसको अच्छे से भिगो कर रखी थी, जब वो फूल जाए तो उसको डाल दी।
ये तड़का में जो चने का दाल है उससे स्वाद उभर कर आता है। सबको मैं यहाँ फ्राई होने दे रही हूँ। जब ये फ्राई मेरा हो गया, इसमें मैं जो हमारा मसाला होता है तो मैं मसाला इसमें डाल दूँगी। तो ये हो गया हल्दी पाउडर आधी चम्मच और रेड चिली पाउडर आधी चम्मच और धनिया पाउडर आधी चम्मच और नमक स्वाद अनुसार। सबको डालने के बाद इसको मैं फ्राई कर ले रही हूँ धीमी आंच पर। बस ये मेरा फ्राई हो गया। तो इसमें लौकी और आलू सबको मैं डाल दूँगी। थोड़ी सी मैं पानी डाल दी इसको अच्छे से फ्राई होने के लिए। तो यहाँ लौकी और आलू डालकर सबको मैं अच्छे से तो मसाला फ्राई होने के बाद आलू और लौकी डाल दी, उसमें पानी लगा दी और ये गरम मसाला हो गया जो पाउडर है तो सबको डालकर इसको अच्छे से मैं पका लूँगी। मेरा सांभर तैयार हो गया है। बस थोड़ी देर तक इसको पकने दूँगी। बहुत टेस्टी लगता है, एक बार बनाइएगा मेरे तरीके से बनाए हुए। कितने लोग लौकी का सब्ज़ी नहीं पसंद करते हैं। तो यहाँ मैं सांभर के साथ आलू की कचौरी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ मैं आलू की कचौरी बनाती हूँ। जैसे नॉर्मल सी हम बनाते हैं आलू अपने घर में बॉयल करके, बस उसी तरह मैं उसका जो आलू का मसाला है सबको तैयार कर ली हूँ। और तैयार करने के बाद आधा आटे को गूँध लेती हूँ। ऐसे तो आप कितने लोग आलू की पूड़ी भी बनाते हैं और कचौरी भी बनता है। तो मैं इसके साथ कचौरी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ मैं कचौरी बना रही हूँ और बच्चे हमारे तैयार हो गए हैं खाने के लिए। मॉर्निंग का समय है। तो बस यहाँ मैं नाश्ता तैयार कर दे रही हूँ। नाश्ते में थोड़ा ऐसे ऐसे चीज़ होता है तो बहुत अच्छा लगता है, बच्चे भी खुश रहते हैं। तो यहाँ मैं बना रही हूँ। मैं चकले पर बेलन से नहीं बेलती हूँ, अपने हाथों से ही सेट कर लेती हूँ। जो हमारे आलू है और आटे में सेट करके इसको अपने हाथों से दबाते हुए इसको गोल गोल बना लूँगी। वैसे भी कढ़ाई में डाल दी हूँ, मेरा वो पक रहा है। बस यहाँ डालते जा रही हूँ बना बना कर। बहुत आसान सी लगता है ऐसे ऐसे बना देने पर। क्या होता है, रोटी हम बनाते हैं तो कभी कभी हमारे भी मन थोड़ा ऐसे हो जाता है और बच्चे भी लोग ज़्यादा रोटी नहीं पसंद करते हैं तो ऐसे ऐसे बीच बीच में कर देते हैं तो थोड़ा उन लोग का भी मन का एक होता है वो अच्छा लगता है। यहाँ मैं अपने हाथों से बेल ले रही हूँ, चकले से नहीं बेलूँगी।
और मैं बता दूँ, मैं जाने वाली हूँ मार्केट। थोड़ा मार्केट में हमको काम है तो जल्दी जल्दी मैं यहाँ मैं नाश्ते तैयार कर ले रही हूँ, क्योंकि हमको निकलना है। बस सबको खिला पिला कर। क्या होता है कि हम जब कोई भी तलते हैं तो उसको आँच को थोड़ा धीमी रखना चाहिए। धीमी रखने से क्या होता है, जो हमारा अंदर से ही अच्छे से रोस्ट हो जाता है और पक जाता है। और क्या होता है कि जब उसको जलने की भी डर नहीं रहता है और हमारे जो गैस है वो भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होता है। तो मैं धीमी आंच पर ही कोई चीज़ है उसको मैं तलती हूँ। यहाँ मेरा लंच बनकर तैयार हो रहा है और बच्चे बोल रहे हैं, मम्मी जल्दी तैयार कर दो। बस यहाँ मेरा बन गया है, मैं निकाल ली हूँ प्लेट में। और हमारे जो बच्चे हैं बैठ गए हैं खाने के लिए। तो आप देख सकते हैं कचौरियाँ बहुत मुलायम और बहुत क्रंची बनता है आलू की और बहुत टेस्टी भी रहता है और सांभर के साथ बहुत टेस्ट लगता है। यहाँ हमारे बच्चे बैठ गए खाने के लिए, दे दी हूँ, बस फटाफट मैं निकलने वाली हूँ। तो मैं आ गई हूँ पार्लर में, मेरा आईब्रो थोड़ा सेट कराना था तो यहाँ मैं सेट करा रही हूँ और मास्क पहन कर ही मैं करा रही हूँ और वो भी मास्क पहनी है जो कि सेट कर रही है हमारे आईब्रो।
क्योंकि सेफ्टी का थोड़ा सही रहता है, कितना भी हम वैक्सीन ले लिए हैं, लेकिन हम जब भी बाहर निकलते हैं तो बिना मास्क कर नहीं निकलते हैं। मास्क पहन कर ही मैं निकलती हूँ और दूसरे के भी मैं बोलती हूँ, लेकिन लोग क्या करते हैं, बहुत लोग तो इसी तरह फ्री ही घूम रहे हैं बिना मास्क के ही। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, कितना भी आप वैक्सीन ले ली है तो अपना सेफ्टी रखना चाहिए, सही रहता है। तो यहाँ मैं आईब्रो को सेट करा ले रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा दिन हो गया था मेरा आईब्रो सेट किए हुए। तो बस यहाँ मेरा आईब्रो सेट हो रहा है। और क्या होता है, इधर उधर पकड़ने में थोड़ा दिक्कत से भी होता है और बहुत दर्द भी कर रहा है। लेकिन क्या कीजिएगा, सेट कराना रहता है तो लोग कराते हैं। तब तक।